कि जिंदिगी की रेस में कभी धूब तो कभी छाया कि जिंदगी की की रेस में कभी धूब तो कभी छाया तुमको नहीं पता मैं कुटा कात के खाया तो और भाई लोग क्या हल चाल है अब आज की एंट्री थोड़ी अलग थी आई होप आपको अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी हो तो शुरुआ तुम ही एक लाइक कर देना फिलालब बात करतें इस गेंपले की तो आज का मैच बहुत इंटेंस क्योंकि आज के मैच मैं एक जगह पर एक फुल सकोट को गाड़ी सखोचल दूँगा अब मैं जानता हूं यह सुनके आपको लगा होगा नूब बंदे होएंगे लेकिन नहीं भया प्लैन मिजन का टाप आरपी में नाम है था उस सकोट के बंदों को तुम्हारे भाई ने फटपात में को चला ह बैसे यह बात भी सही है कि जैसे हर बंदा हर बंदी का बिरो नहीं होता बैसे हर ताप आरपी वाला प्रो नहीं होता पर जो भी हो वीडियो को पूरा देखना काफी ज्यादा मज़ट आपका आएगा पर फिलाला मोतर हैं नूब रुपनों हैं और यहां पर उतरते ही अब यहां पर मैं तीन बंदों को निप्टा देता हूँ एक अकेला बचा है जो कि कट्टा लेके भागा था तो उसे भी पकड़ते हैं आ रही थी सामने से एक दंबो पिखल गई देखते ही तुम्हारे भाई को 60 से फिसल गई और यहां पर उतरते ही मैं 60 से सकोट की पेटी बना देता हूँ खेर इनकी पेटी बनाने के बाद फस्ट वाले कंटेनर में भी कुछ बंदे होते हैं जो की आपस में ही मोटवेड कर रहे हैं तो मैं फटा फट यहां से लूट लाट करके आगे की तरफ जाता हूँ उत्ताई में मेरे को आगे से गोली चलने की अवाज आती है सुनू आप और अब देखो क्या होगा अब एक बंदे को में हैं नोक कर दीता हूं लेकिन आगे जो होगा उसे ध्यान से देखना क्योंकि एक ही सप्रे में तुम्हारा भाई दो को निप्टाएगा ब्लड डोनेट करने से पहले हमेशा उसका ग्रुप जाचना बसंती इन कुट्तों के सामने मत नाचना और फाइनली मैं सकॉट की भी पेटी बना देता हूं खेर इसके बाद नोबर अपना पूरा खाली हो जाता है तो अब हम आगे जाएंगे पर उससे पहले में आपको बता दूँ कि आज हमारे साथ भी एक बसंती खेल रही है जो की रहती है बैला और बैला की एक छोटी सी कहानी है जो मैं आपको सुनाना चाहता हूं तो बैला को एक दिन एक लड़के ने बोला बेबी I am so happy हमारी साधी होने बाली है बैला भी कहती है यस बेबी मैं भी बहुत खुश हूं तो फिर वो लड़का बड़े एमोसन से कहता है आज से तुम मेरी पूजा आरती और प्रेड़ना हो तो हमारी बैला जी जिनकी बैल बुर्धी वो भी कह देती है आज से तुम मेरे रमे सुरेस जिगनेस हो लिव भीया साधी टूट गई और फिर कहती है ओ सौरी मुझे और जिस हिसाब से यहाँ पर गोली चली थी तो मैं समझ गया था कि यहाँ पर बंदे हैं तो मैं लेप से उपर की तरफ फ्लैंक करता हूं पर उत्ता ही मुझे एक बंदा दिखता है पर एक्च्वल में हमारे सम्मानी अद्मी बोट दाता होते हैं तो इनकी पेटी बनाने के बाद मैं उस बंदे को धूरता हूं जो कि अभी गोली चलाया था और बो मुझे यहाँ मिलता है और अब वोई बात हो गई भईया तेरी अदाओं में मैं वारी बारी डायल 149 फॉर्रेल विनकॉईरी तो वैया यहाँ पे ये भी बोट दादा ही होते हैं और उसके बाद एक बोट दादा और मिलते हैं लेकर मैं सही बताऊं तो जिस बंदे के हमने गोली चलने की अभा सुनी थी वो एक रियल बंदा होता है और असल में वो बंदा मुझे गेम खिलते टाइम नहीं बोई सोब करते टाइम दिखता है तो इस सीन को जड़ा ध्यान से देखो जब हम यहां आये थे तो एक गाड़ी जा रही थी और उस गाड़ी में मैंने ध्यान ने दिया था और यह वही बंदा होता है जो कि गोली चलाया था तो कुल मिला के वो निकल गया है तो रात गई बात गई अब हम भी आगे की तरफ निकलते हैं और अब इस मैच में जो भी सीन होगा वो अलगी लेबल का होगा तो वीडियो को बलको ध्यान से देखना मज़ा टाइप का जाएगा अब उपर की तरफ दो टीम के बीच में बबादत इस दित्ती बनी थी पर मैं यहां पर बिना सोचे और अब वक्त आ गया है जहां मैं आपको एक टिप्स देना चाहता हूं तो अगर आपकी किसी दोस्त से उधारी हो और वो आपके पीछे पाड़ा हो कि भाईया चुका दे नहीं तो पिछवाड़े में देंगे तीन और सब लेंगे चीन तो उस दोस्त को बलको एमोशनल हो होगे भाईया पस यह कह देना पता नहीं अभी तक तुमने हमें कितना जाना पर हमने तुम्हें दिल से भाई माना उसके बाद भाईया एक दो दिन की महलत जरूर मुझे परता है कि आप लोग अब भी नौक होने का रिजन जानना चाह रहे होगे तो देखो भाईया हमें मैं नहीं नहाना और मेरे पास नहीं है आज बहाना क्योंकि सच बता हूं तो हग दिये थे यार पर अभी मैं ठीक हो गया हूं तो अम मैं पट्टी लगाता हूं और देखो यार इन बंदों को कैसे निफ्टाता हूं अब एक बंद सरकारी ड्रॉप के पीछे होता है तुम्हें बंबबूरा करता हूं और देखो इससे क्या होगा मैं स्पॉर्ट्रेड हूं मुझके फारत मुझके लोकेशन आपके पांस सकेंड ख्राप होईंगे और कुछ नहीं होगा भया फिलाल अब देखो जरूरत नहीं किसी की माना तेरे फ्रेंड बहुत हैं पर फॉजी सीजे कम नहीं खुद महीं एक ब्रेंड है तो यहर फानली सकॉट की मैं पेटी बना देता हूं पर उत्ताई में एक बंदे की और गोली चलने की आबाज आती है अब यह बग्गी आती है जो कि निकल जाती है पर अगर आप मैप में ध्यान से देखो तो किसी बंदे ने यहां पर मोलो फेका है यानि कि कोई सांप यहां पर लेटा पड़ा है तो इसलिए मैं आगे गाड़ी की तरह भागता हूं क्योंकि गाड़ी से उसको हम धूर सकते पर उत्ताई में यसी होता है प्रेश्चा पूरी स्कॉर्ड से चाहे आजवाना पूरे सो कार से कोचल के मारूंगा फिर बोलूंगा गो कोरोना गो तो यार फानली सकोट की मैं पेटी बना देता हूं तो इस सीन के लिए एक सब्सकाइब तो बनता है तो अगर आप नए हो चैनल में तो सब्सकाइब के लाज बटन को ठोकना मत भूलना और अगर पुराने हो तो शेयर कर दिया करो क्योंकि आपके एक सेयर से बहुत हेल्प मिलती है फिलाल देखो यार इनकी जब मैं पेटी बनाता हूं तो नीचे की तरफ से गाड़ी जाती है तो मैं उस पर प्री फायर देता हूं ताकि वो रुख जाए और एच्वल में वो रुख जाते हैं देखो यार आप भी पन्ति फंति गर ऑपर गया मैं आ जैसे ही नौक करता हूं तो मैं रस करने के मूह में था पर actual में हम पर मैं पट्टी नहीं लगाया था तो मैं कवर में आके पट्टी लगाता हूँ पर उत्ताई में एक बंदा और मुड़ी दिखाता है ये एक बंदा फ्लाइंग कर रहा है लेफ्ट को इस गर में हौजी की सनाइपिंग है जगकास और मेरे फैन से मेरे लिए बहुत खास अब यहाँ पर मैं जैसे इस बंदे को नौक करता हूँ तो मैं अपने टीमेट से बोलता हूँ रस पर और उसारी में ये और जोड़ लेना मेरे फैंस मेरे लिए बहुत खास और मेरे टीमेट से नहीं थी मुझे ये आस तो कुलमिला के भाईया मेरे टीमेट अलगाई लेबल के नूब है मैं उनसे बोला रस तो भाईया पैदल रस कर दिये ऐसे कौन करता है यार खेर जो भी हो अब मैं सोचता था कि एक बार और एक बंदे को नौक कर दूँ पर उत्ताई में ये होता है मैं पंद्रह मिनिट तक अपनी साना शुरूप सकता हूँ मौत को छूके तक किसे बापे साचता हूँ और भाईया बम बिल्कुल मुए में भटा था पर जैसे तैसे तुम्हारा भाई बच गया तो यहाँ पर मैं पट्टी लगाता हूँ और अब देखो यह रागे क्या ही सिखुएंगे ओ यह रहा है यह रहा है यह रहा है यह गाड़ी में बैठा गाड़ी में बैठा अब यहामें बंदे को नॉक करता हूँ और डेरेक्ट रस कर देता हूँ और देखो आप चलो आप चलो चलो धर सब्सक्रट इस खर की शताभ अभाई फेसफेशन तो एक की पेटली में बना देता हूं और अब उनके भी तीन हो और हमारे भी तीन तो देखो अरब क्या होगा सीन नीचे हम डरे बेना तुस्ते लड़े क्योंकि हम में दम था जो तेरे घर में फूटा वो पाजी का बम था बोलो जैस्री राम और अब यहां पर तीन बंदे नौके सरफ एक ही बचा है लेकिन यागा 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 यागागा बोस्को मार्णिउ कि यहां पर बैला ने उस लाश्ट बंदे को निपता की दिल जीत लिया था तो अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो अब तो दबाई दो यार एम रखते हैं 20,000 लाइक का पहली बार रखा है कंप्लीट करवाई दोना यार खर देखो इनकी पेटी बनाने के बाद आगे निकलता हूं और काफी देर तक बंदों को धूरता हूं पर अब जो होगा वो गलत होगा देखो यार क्या होता है कि अ कि मैच जीते हैं या ना जीते हैं कोसेश जारी रहेगी और सची हमेसा फजी की यारी रहेगी अब देखों यहाँ पर अचानक से यह बंदे हमको देखते हैं तो मैं सच बताऊं तो मैं थोड़ा सक अ घबडा गया था तो भैया मैं आगे की तरफ भगाता हूं उत्ताई में वो गाड़ी मुल्का आते हैं तो यहाँ जो भी हुआ बो सर्फ मेरी गलती के बज़े से हुआ तो उसके लिए छमयाचना तो यार इसी के साथ आज नहीं हूपाता चिकेन डिनर तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छे लगयोगी अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक देरू करना चैनल में नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब करना और साथ ही इस्टा में फॉलो कर लेना लिंक डिस्क्रिप्शन में है और जाते जाते आज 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 आपसे एक बात कहूंगा आपकी किस्मत आपको मौका देगी मगर आपकी मेहनत सबको चौका देगी तो किस्मत से जादा मेहनत पर बिलीब करो तो बस भई लोग आज की वीडियो में तनी था मिलते हैं को और नई वीडियो के साथ थैंक यू फर बचेंग है वाग गोडे लाव यू और जहिंद जाभारत जमाता दी